Dear IMU Asparen't, आप सभी को good news मिल गई होगी, क्योंकि IMU ने assistant और assistant finance के लिए answer की जारी कर दिया है, आपको एक mail मिला होगा, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरी screen पे, आपको इस type का एक mail मिला होगा, और mail में एक link भी है, आप मेरी screen पर देख सकते हो, उसमें एक link है, link पर आपको click करन देखना है कि answer की सही है या नहीं है, क्योंकि answer की में जो आपको correction करना है, कुछ यहाँ पे आपको कुछ objection लगाने है, उसकी date 27 तक है, तो 27 तक ही कुछ position में आप objection लगा सकते हो, अगर आपको doubt है, तभी आप objection लगा सकते हो, और dear कल की date, यानि आज अभी 26 है, 27 evening को आपको ए देखना है, क्योंकि वो वीडियो बहुत ही important वीडियो रहेगी, वो वीडियो आपकी future decide करेगी कि आपका selection हुआ नहीं हुआ, उस वीडियो में क्या होगा, उस वीडियो में Google form आपको दिया जाएगा, Google form के जरिये ही आप से आपके marks ले जाएगे, और marks को analyze किया जाएगा, और जिसमें कि आपको बताएंगे कि in in student का selection हुआ है, यह नहीं बताएंगे कि कटोग कितनी जाएगी, कटोग भी बताएंगे कि इतने number पर अपकी कटोग आपकी करते करेंगी, waiting list में हम decide करेंगे, कि इस्टिएड़ करेंगे और आपको बताएंग कितने Student waiting list में जाएगे, और किनका नाम आ सकता है वेटिंग लिस्ट में जो डेटा बनेगा कहीं ना कहीं 99 परसेंट मेरे साफ़े 100 परसेंट क्यों न वो डेटा सही हो सकता है क्योंकि IMU का एक ही प्रोसेजर है शिरिफ सेलेक्शन होना अभी बागी है क्योंकि वो उतने ही स्टुडेंट का यहां पे म नाम रखता है जितने स्टुडेंट उनको चाहिए अब जिसके मार्स सबसे जादे होंगे वही स्टुडेंट जो है सेलेक्ट होगा तो गाइज जब मैं डेटा कलेट करूं मुझे पता रहेगा किस कैटेगरी के लिए कितने मार्स है स्टुडेंट के क्या क्या है तो सभी चीजे को एनलाइज किया जाएगा और यहां पर बताएंगे कि कैसे कैसे है तो सारी चीजे आपको उस वीडियो में मिल जाएगी उस वीडियो के अकोडिंग ही आपको अपने मार्स देखने है अगर आपको नहीं पता कि मार्स कैलकुलेट किया जाता है तो वीडियो में आ थैंक यू बाइस